नमस्कार, मैं पूजा प्रिया और आप देख रहे हैं bihar inshots। बिहार में विधान परिषद के 24 सीटों पर चुनाव होने हैं। इसको लेकर काफी सियासी जोड़ तोड़ मची हुई है। बात अगर हम bjp और jdu की करें तो आपको हमने कल ही जानकारी दी थी कि किस तरीके से bjp की कोर कमेटी की बैठक हुई। उसमें सूत्रों के हिसाब से जानकारी निकल कर आई कि 13 और 11 का फॉर्मूला निकला है। जी हाँ, यानी कि 13 सीट पर bjp और 11 पर jdu. लेकिन बात दो सीटों पर अटक रही है, यानी कि दो सीट ऐसे हैं जिस पर जदयू मानने के लिए तैयार नहीं हो रही। यही कारण है कि अब जदयू के नेता चाहते हैं कि 50-50 वाला फॉर्मूला अपनाया जाए, यानी कि सीट का जो बंटवारा हो वो आधा आधा, यानी कि 50% 50% का हो। लेकिन क्या bjp इस फॉर्मूले पर राजी होगी? क्योंकि जो कोर कमेटी की बैठक हुई है उससे जानकारी निकलकर यही आ रही है कि 13 और 11 ये bjp का फॉर्मूला है कि bjp 13 और 11 पर जदयू। लेकिन बात वो कौन सी दो सीट है जहां पर अटक जा रही है, तो बात हम कर रहे हैं मधुबनी और दरभंगा सीट की। अगर बात हम मधुबनी की करें तो मधुबनी सीट अभी भी bjp के पास है और अगर दरभंगा की करें तो दरभंगा भी bjp के पास है। दरभंगा से पहले सुनील सिंह एमएलसी थे जिनका 2020 में कोरोना की वजह से निधन हो गया। लेकिन दरभंगा और मधुबनी ये ऐसे दो सीट है जहां bjp एक बार फिर से अपने ही उम्मीदवार उतारना चाहती है, यानी कि ये उनका ये सिटिंग सीट है और bjp किसी भी कीमत पर अपनी सिटिंग सीट नहीं छोड़ना चाहती। लेकिन ऐसे में जो जदयू है, जो जानकारी निकलकर सामने आ रही है कि जदयू को इस बात से आपत्ति हो रही है, वो दरभंगा और मधुबनी पर अपने उम्मीदवार उतारना चाहती है, नए चेहरों को लाना चाहती है और नए चेहरों के साथ इस बार मधुबनी और दरभंगा में एमएलसी का चुनाव लड़ना चाहती है, यानी कि एमएलसी का उम्मीदवार लाना चाहती है। लेकिन वहीं अगर हम बात bjp की करें तो bjp किसी भी हालत में मधुबनी और दरभंगा दो ऐसे सीट जो bjp का सिटिंग सीट है, इसमें बंटवारा करने के लिए या शेयर करने के लिए किसी भी कीमत पर राजी नहीं है। सूत्रों की बात करें तो सूत्रों का ये कहना है कि bjp का ये पक्का फॉर्मूला है कि वो 13-11 का ही रेशियो अपनाएगी। वहीं अगर जदयू की बात कर ले तो जदयू चाहती है कि हम 50-50% यानी कि 50-50% का फॉर्मूला अपनाएं, यानी कि सीट का जो बंटवारा हो वो आधा आधा हो। हालांकि bjp कोर कमेटी की बैठक में ये बात साफ हो गई है कि 3 सीटें ऐसी हैं जहां उनकी तरफ से पुराने चेहरे चुनावी मैदान में नहीं होंगे। औरंगाबाद से चुनाव लड़ने वाले राजन सिंह ने इस बार चुनाव लड़ चुनाव नहीं लड़ने का फैसला किया है, जबकि समस्तीपुर और दरभंगा में भी पार्टी की तरफ से नए चेहरे होंगे। कोर कमेटी की बैठक में तेरह ग्यारह के फॉर्मूले पर सहमति बनाई गई है और यह तय किया गया है कि अब jdu से आगे बातचीत जो है वो bjp का केंद्रीय नेतृत्व करेगा, यानी कि bjp फुल मोड में है कि तेरह ग्यारह का ही रेशियो चले। वहीं दूसरी तरफ jdu इस मोड में है कि फिफ्टी फिफ्टी का फॉर्मूला अपनाया जाए। वहीं जो मधुबनी और दरभंगा जो bjp की सिटिंग सीट है, इस पर jdu अपना उम्मीदवार चाहती है कि वो एमएलसी उम्मीदवार उतारे। ऐसे में देखना यह है कि क्या ये दोनों सीट की वजह से जो NDA का गठबंधन है, जो bjp और jdu है, क्या उसमें तल्खी, क्या तकरार बढ़ सकती है? क्योंकि यूपी चुनाव में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा, ये आप सब जानते हैं। क्या बिहार में mlc chunav में bjp और jdu में दरार दिखाई देंगे? ये आने वाले दिनों में स्थिति और तस्वीरें भी साफ हो जाएंगी। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। अगर आप ये वीडियो फेसबुक के माध्यम से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें। धन्यवाद।